नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम सीटेट का 7 फरवरी 2023 का प्रथम शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे मैथमेटिक्स। साथियों, जितने भी मैथ के क्वेश्चन पूछे गए हैं इस पेपर में सभी क्वेश्चनों को करेंगे। इससे पहले हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, सामान्य हिंदी तथा एनवायरनमेंट स्टडी की वीडियो बना चुके हैं, आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस से। साथियों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दें। आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस में क्या दे रखा है, इसमें पूछा है दीनू अपना मसालों का कारोबार शुरू करता है। वह दस के जी हल्दी पाउडर, आठ के जी लाल मिर्च पाउडर और पंद्रह के जी धनिया पाउडर खरीदता है। वह प्रत्येक मसाले के बीस बीस ग्राम के पैकेट बनाता है। उसने बेचने के लिए मसालों के कितने छोटे पैकेट तैयार किए? कितने पैकेट तैयार किए? बीस बीस ग्राम के, यानी उसने कहा है दस के जी हल्दी पाउडर और आठ के जी लाल मिर्च पाउडर और पंद्रह के जी धनिया। तो कितना हो गया? दस, आठ और पंद्रह, आठ और पाँच तेरह, ये हो जाएगा तैतीस, तैतीस के जी। और ग्राम में ऐसे चेंज करेंगे, किलोग्राम को एक हज़ार ग्राम होते हैं तो ये हो जाएंगे तैंतीस हज़ार ग्राम। बीस बीस ग्राम के बीस का इसमें डिवाइड कर देंगे, जीरो से जीरो खत्म हो जाएगा, दो एक दो, दो चौके बारह, दो पंजे दस, यानी चौदह सौ पचास। तो चौदह सौ पचास, कहीं गलती हो रही है, दो छक्के बारह, छः होगा यहाँ पर, और दो पंजे दस, यानी सोलह सौ पचास। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। बत्तीस में पूछा है, यह चार्ट एक स्कूल के पांच शिक्षकों की लंबाइयाँ और भार दर्शाता है। यानी इस तरफ लंबाई दे रखी है, एक तरफ दे रखा भार और बच्चों के नाम दे रखे हैं। राधिका का दे रखा है लंबाई और भार, अमन का, विनीत का, कविता और रोहिणी। इसमें पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। कथन क्या दे रखे हैं ये आप देख लीजिए, कथन ये दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है, सही आंसर क्या होगा।
साथ ही बत्तीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी रोहिणी का भार कविता के भार का तीन बट्टे चार भाग है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तैतीस। तैतीस में पूछा है दो समबाहु त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर के परिमाप पंद्रह सेंटीमीटर तीस सेंटीमीटर हैं, उनके अंतःकोणों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, तैतीस का सही आंसर आपको बताना है, तैतीस का सही आंसर क्या होगा। साथ ही सॉल्व करने पे तैतीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर के अंतःकोण बराबर हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस। चौंतीस में पूछा है दी गई निम्नलिखित आकृतियों में से वह वे आकृतियां या जो आधा घुमाने पर भी बिल्कुल पहले जैसी ही दिखेंगी, यानी दिखाई, समबाहु त्रिभुज, वर्ग आयतन, समांतर चतुर्भुज। नीचे चार ऑप्शन देखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस का सही आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर चौंतीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी समबाहु त्रिभुज को छोड़कर सभी आकृतियां। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस। पैंतीस में पूछा है पांच क्रमागत प्राकृतिक संख्या का औसत पंद्रह है, पहली और अंतिम संख्याओं का योग क्या होगा। तो इसमें ये पूछा है कि पांच संख्याओं का पांच संख्याओं का प्राकृतिक संख्याओं का औसत पंद्रह है, यानी पंद्रह मान लिया तो पांच हैं तो इससे एक चौदह तेरह और इसके बाद में सोलह सत्रह, तो ये हो गई पांच क्रमागत संख्याएं। इनकी पहली और अंतिम संख्या का योग कितना होगा, यानी पंद्रह और सत्रह का योग कितना हो जाएगा, ये यहाँ पे लिख लेते हैं दस और तीस। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में पूछा है विशाल एक बार खाना बनाने में तीस मिलीलीटर तेल का प्रयोग करता है, वह दिन में तीन बार खाना पकाता है, यदि वह चार सही एक बट्टे दो महीने पकाता है तो वह कितना तेल प्रयोग करेगा। एक महीना का होता है तीस दिन। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही आंसर क्या होगा। साथ ही सॉल्व करने पर छत्तीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी बारह लीटर एक सौ पचास एम एल।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस। सैंतीस में पूछा है, छुट्टी के दिन मैरी सुबह नौ बजे उठती है और दोपहर दो बजे भोजन करती है। उसकी घड़ी में सुइयों द्वारा उपयुक्त दोनों समय पर बनाए गए क्रमशः कोण निम्नलिखित में से कौन से हैं? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर सैंतीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी समकोण न्यून कोण। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस में पूछा है, रेखा कागज मोड़कर घन बनाना सीखती है, वह दस सेंटीमीटर भुजा वाले बारह घन बनाती है। अब उसे सभी घनों को रखने के लिए एक बड़ा डिब्बा चाहिए। इस बड़े डिब्बे का आयतन कितना होना चाहिए ताकि सभी छोटे घन उसमें बिना खाली जगह छोड़े पूरी तरह आ सक आ जाएं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर अड़तीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी बारह हजार सेंटीमीटर क्यूब। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस। उनतालीस में पूछा है, केरल संपर्क क्रांति ट्रेन नहीं नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से तीस अक्टूबर 2021 को तेरह बज के दस मिनट छूटती है और एक नवंबर 2021 को तीन बज के बीस मिनट पर कोचुवेली पहुंचती है। यात्रा का कुल समय है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही उनतालीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी अड़तीस घंटे दस मिनट। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस। चालीस में पूछा है, निम्नलिखित संख्याओं में से सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं का अंतर क्या है? सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं का अंतर पूछा है। सबसे बड़ी संख्या कौन सी है इसमें? सबसे बड़ी संख्या है यानी एक हज़ार ग्यारह और सबसे छोटी संख्या कौन सी है इसमें? सबसे छोटी संख्या है एक हज़ार एक। तो एक हज़ार एक और एक हज़ार अंतर पूछा है तो एक हज़ार एक, तो अंतर देखते हैं इसमें कितना हो जाएगा, जीरो और एक। साथ ही गड़बड़ हो गया इसमें, क्योंकि सबसे बड़ी संख्या ये नहीं होगी, सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी आपकी एक हज़ार एक सौ एक। इसमें से हम एक हज़ार एक को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो जीरो और एक, यानी सौ आंसर आएगा इसका, अंतर आ जाएगा सौ। ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतालीस।
अगली संख्या क्या है? इसमें पूछा है दो, एक, एक बट्टे दो और एक बट्टे चार। इसमें हो क्या रहा है, यानी इसका आधा, यानी दो का आधा कितना हो जाएगा एक, एक का आधा एक बट्टे दो, इसका आधा एक बट्टे चार, और एक बट्टे चार का आधा कितना हो जाएगा एक बट्टे चार का आधा, यानी एक बट्टे दो इसमें कर देंगे तो ये हो जाएगा एक बार एक बट्टे आठ। तो इसमें सही आंसर कितना हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस। बयालीस में पूछा है फलों की मूल्य सूची नीचे दी गई है, यानी ये एक तरफ फल दे रखे हैं और दूसरी तरफ मूल्य दे रखे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? ये आपको सही नहीं पूछा है, कौन सा सही नहीं है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बयालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों बयालीस का ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा, यानी प्रति केजी संतरे का मूल्य आम के मूल्य का तीन चौथाई है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तैतालीस। तैतालीस में ये सवाल दे रखा है, तो इसमें पहले भाग किया जाएगा, फिर उसके बाद में इंटू, और उसके बाद में इसे सॉल्व करने पर इसका तैंतालीस का सही आंसर क्या होगा। साथियों तैंतालीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, इसका सही आंसर दो आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस में संख्या दे रखी है कि योग में से क्या घटाया जाए कि परिणाम दो लाख पचास हजार प्राप्त हो। तो इसे साथ ही सॉल्व करने पर इसका सही आंसर क्या होगा, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इसका सही आंसर क्या होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। पैंतालीस में पूछा है पच्चीस मिलियन को भारतीय संख्या प्रणाली में लिखा जाता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का सही आंसर क्या होगा। साथियों पैंतालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी दो करोड़ पचास लाख। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस। छियालीस में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा गणित में न्यून उपलब्धि के प्रति योगदान देने वाला कारक नहीं हो सकता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर छियालीस का सही आंसर क्या होगा। साथ ही छियालीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी लैंगिक भेदभाव। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। सैंतालीस में पूछा है एनसीईआरटी के अनुसार कक्षा तीन के विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम प्रतिफल अपेक्षित नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का सही आंसर क्या होगा।
साथियों सैंतालीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी सिद्ध कीजिए कि एक बट्टे तीन और दो बट्टे छः के समान है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस में पूछा है, विभाजन पर परिचयात्मक कक्षा में उपयोग करने के लिए किसी शिक्षक के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति सर्वाधिक उपयुक्त है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। अड़तालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों अड़तालीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी उसकी माँ के पास नौ पेंसिलें पेंसिलें हैं, वह आपको आपके भाई और आपकी बहन को बराबर बराबर पेंसिलें देना चाहती है, तो उसको कितनी पेंसिलें मिलेंगी? अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचास। उनचास में पूछा है, विद्यालयी स्तर पर गणित में शिक्षार्थियों की विफलता का एक मुख्य कारण है कि हमारे आकलन प्रक्रिया। नीचे चार ऑप्शन रखे, उनचास का सही आंसर क्या होगा? साथ ही उनचास का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी बच्चे के चिंतन के गणितीयकरण एवं क्षमताओं की तुलना में कार्यविधिक ज्ञान एवं तथ्यों पर बल देती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास। पचास में पूछा है, श्री राजू अपनी कक्षा तीन के छात्रों में संख्यात्मक समाज विकसित करना चाहते हैं, इसके लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप सबसे अधिक सहायक सिद्ध होगा? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर पचास का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी कंचों से भरी एक बरनी लेकर छात्रों से अनुसार लगाने को कहें कि उसमें कितने कंचे हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यावन। इक्यावन में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास सर्वाधिक उपयुक्त तरह से दिखता है कि आपके छात्रों ने अज्ञात राशियों का अनुमान लगाने का कौशल विकसित कर दिया है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर इक्यावन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी आपकी कॉलोनी के बच्चों की लगभग संख्या बताइए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बावन। बावन में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सी एक गणितीय प्रक्रिया नहीं है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, बावन का सही आंसर आपको बताना है। बावन का सही आंसर क्या होगा?
साथ ही क्वेश्चन नंबर बावन का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी रट कर याद करना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन में पूछा है, श्री जावेद गुणजों की अवधारणा कक्षा में आराम कर रहे हैं। उन्होंने तीन शिक्षक गतिविधियों की योजना बनाई है। पहली, श्यामपट्ट पर दो के गुणज लिखित लिखिए और उन्हें वास्तविक जीवन के उदाहरण से जोड़िए। सेकंड कहता है, स्पष्ट करें कि किसी संख्या अंक की संप्लाव गिनती यानी स्किप्स काउंटिंग से गुणज बनते हैं। थर्ड कहता है, दो रुपए के अनेक सिक्के लें और एक सिक्के, दो सिक्के, तीन सिक्कों आदि के ढेर में बनाएं। अवधारणाओं को अच्छी तरह से स्पष्ट करने के लिए इन गतिविधियों को सर्वाधिक उपयुक्त क्रम में व्यवस्थित करने में उनकी सहायता करें। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर तिरपन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही तिरपन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी तीसरा, दूसरा और पहला, तीसरा, दूसरा, पहला, इस क्रम से आपके सही होंगे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवन। चौवन में पूछा है, क्षेत्रमिति की अवधारणा को पढ़ाने से पहले निम्नलिखित में से कौन सी प्रारंभिक गतिविधि सबसे उपयुक्त है? नीचे चार ऑप्शन देखें, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौवन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही चौवन का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी छात्रों से दुविमी आकारों को अध्यारोपित करने और मापों की तुलना करने के लिए कहना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचपन। पचपन में पूछा है, दो पूर्ण संख्याओं का योग एक पूर्ण पूर्णांक पूर्ण संख्या है, पूर्ण संख्याओं का यह गुणधर्म कहलाता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर पचपन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर पचपन का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी संवरक गुणधर्म। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन। छप्पन में पूछा है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही छप्पन का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य संख्याओं एवं संख्या अवधारणा सिखाना और उच्चतर उद्देश्य मापना सिखाना है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तावन। सत्तावन में पूछा है, गणित कक्षा में खाली स्थान पर बल होना चाहिए। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन का सही आंसर क्या होगा?
साथियों सत्तावन का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी गणितीय प्रक्रिया एवं तर्क। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन। अट्ठावन में पूछा है, एक कक्षा में अधिकांश छात्र कहते हैं कि 360 प्लस पाँच पचपन होगा, होता है। ये आपको सवाल दे रखा है 360 प्लस पचपन बट ये दे रखा है सॉल्व करने पर इकतीस सौ पंद्रह। इस भ्रांति को दूर करने के लिए कौन सी अवधारणा को दोहराना सबसे उपयुक्त होगा? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, अट्ठावन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही अट्ठावन का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी जोड़ने के समय पुनर्सु पुनर् पुनर्समूहीकरण। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। इसमें पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, फिफ्टी नाइन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही फिफ्टी नाइन का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी गणितीय समस्याओं के समाधान पर पहुंचने का सिर्फ एक सही तरीका होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ। साठ में पूछा है निम्नलिखित में से किसका नाम ज्यामितीय विकास के एक मॉडल से जुड़ा है जो बच्चों की ज्यामितीय तर्क के स्तरों पर वर्णन करता है? नीचे चार ऑप्शन देखे हैं, क्वेश्चन नंबर साठ का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर साठ का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी वह वैन हेले है। साथियों मैथ के जितने भी क्वेश्चन इस पेपर में पूछे गए थे हमने सभी कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।